हेलो फ्रेंज मैं अमित राना आपका श्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एपी इस्टडी टुटोरियल पर और हम चर्चा कर रहे थे MS Word के बारे में MS Word में मैंने मेल मर्ज टॉपिक आपको स्टार्ट करा दिया था आज मैं MS Word में मैं मेल मर्ज में आपको लेबल, इन्वलफ और एक सेल्डी सिल्फ के बारे में बताऊँगा तो स्टार्ट करते हैं लेबल से लेबल होता क्या है लेबल एक्षोली मैं आपको बता दूँ कोई भी चीज चीज चो श्टिक लगा जाते हैं मैंने कहा कि मैं कोई डेरी फंपर का करता रहेगा इन छीज़ों को तो मेरी आभशक्ता नहीं पड़ीगी इसी तरीके से इकर आख आइस तैयार करना होता है तो कैसे तयार करते हैं? से लेबल से इन्वलफ लेटर वगवेरा के लिए में भेजना होता है material उसके लिए मैं लेवल से start करता हूँ लेवल में जाते हैं हम क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद लेवल का जो हमारे पास dialogue box से सामने आ जाएगा लेवल सेटिंग में more option यहां से मैं एक page पे 30 लेवल लेना चाह रहा हूँ बाकी setting है यह page and height है अगर आपको नया कोई label add करना है तो आप यह height and weight लगाकर आप लेटर वगरा यहां से कर सकते हैं करने के बाद जो भी आपका label है वो आप तयार करेंगे यहां लिखेंगे आप जैसे कि सबसे पहले product का name होता है product name है ना इसके बाद जैसे कि अपना product है मैंने कहा अमूल का अपने पास कोई product है butter right अब बेट होता है product का तो product बेट मान के चलो आपका आधी किलो ही ले लो 25-500 ग्राम और उसके बाद होता है प्राइज प्राइज ले लेता हूं मैं यहां से प्राइज मैंने ले ले इसकी साड़े 400 रुपए इस तरह से मैंने लेवल यहां पर टाइप कर दिया टाइप करने के बाद इन चीजों को आपको new document पर क्लिक करना है किलिक करते ही आप देखोगे कि आपके एक पीज पर 30 लेवल तैयार हो गए हैं तैयार होने के बाद आपको file में जाना है प्रिंट में जाना है और इन्हें प्रिंट करना है आपके सारे प्रिंट हो जाएंगे और आप इन्हें cutting करके अपने किसी भी product पर लगा सकते हैं और ऐसे ही आपके जितने भी product है उन सभी कि आप labeling कर सकते हैं तो आसा करता हूँ आपको labeling वाला product इस बात समझ में आ गई करता है तो मैंने का टू कहीं भी मुझे वेजना या नहीं लिफापे का फस्ट वाला जो पेज रहता है ना वो तयार करे जाते इन्वलप में तो मैं यह से तयार कर रहा हूं उसे corporate करके spelling में छोड़ा mistake हो सकता है काउंकि मैं जल्दी जल्दी type कर रहा हूं office यहां से टू के बाद एंटर देना होता है इसे लेबलिंग बना रहे हैं आपन यहां से इस तरीके से उसके बाद हम यहां से एंटर करेंगे फिर यहां जो भी उनका पिन वगएरा होगा वो पिन ही टाइप करूंगा मैं यहां से पिन टाइप करने के बाद जो भी उनका मौमवाईल नमर, भूका मौमवाईल नमर ज़रूर ही रहता है कि एड्रस पर जल्दी से क्योंसी कोई भी चीज पहुन जाए तो जो भी उनका मौमवाईल नमर होग और वही होब में जाकर आप टेक्स फॉर्मेटिंग एफलाए कर सकते हो आ रहा है अच्छे तरीके से अब जैसे इसे और उपर ले लो जो भी आपका यहां करेक्शन हो गया है उसे आप सुदार सकते हैं यहां से बड़ा चोटा करके और इसका प्रिंटिंग करवा के आप यह लेविलिंग और इन्वलप क्या होता जो कि स्टार्ट मेल मर्ज में यह टॉपिक थे जो मैं उस दिन आपको बताया था तो कुछ चीजा रह गई थी वह कवर करने के लिए आज मैंने इस वीडियो को तयार किया है मैंने मेल मर्ज का step by step पूरा मेल मर्ज बजार समझा दिया आज एक छोटा सा topic और है अपने साथ हम तयार करेंगे पेसलिप किसी व्यक्ति की तो मैंने यहां पेसलिप का मैटल तयार कर रखा है आप देख सकते हो कि क्या क्या चीज़ें होती है employer, post, joining, basic, TA, DA, PF, ESI, gross, net, पे तो इन सभी चीज़ों को बनाने के लिए हमें mail मर्ज में जाना पड़ता है, यह तो आप inside में designing कर सकते हैं, फिर mail में जाकर select, shift और यहां से type new list, type new list में जाकर आप यहां पूरा data तयार कर सकते हैं, जो भी आपको data बनाना है, new entry कर सकते हैं, आप यहां से new entry कर सकते हैं, data delete कर सकते हैं, आप यहां से delete हो जाएगा आपका data, find कर सकते है customize column में जाकर आपके जितने भी यह list हैं, आप इन्हें delete करकर अपनी कोई भी list add करना तो यहां भी बना सकते हैं, आप जो data TA भी है, जो आपके लिखे हुए दिना पीछे यहां पर, इन सभी को आप यहां बना सकते हैं, लेकिन मैंने इन्हें, आप यहां rename कर सकते हैं, ok करोके, set हो जाएगा यह data, लेकिन मैंने क्या कर रखा है, मैंने यहां पर एक Excel में इस seat पहले से बना रखी है, तो Excel की seat को भी हम हाँ add कर सकते हैं, देखो कैसे करते हैं, मैं आपको पेसलिप तयार करना बता रहा हूं, select में जाकर यहां से use editing list पर जाएंगे, जो हमारी seat save है, वहां ज करना से okay, करने के बाद insert merge में जाएंगे, जो जो topic है होना, जल्दी जल्दी हम click करते चलेंगे, जैसे name है, last name है, post है, और उसके बाद हमारे पास joining date है, basic salary है, यह data मैंने पहले से feed कर रहा है, तो मुझे सिर्फ यह सिर्फ मिलिंग मर्ज की तरह है, जो मिलिंग मर्ज में अपन कर रहे थे हैं, वही चीज़ हैं सारी, और मुझे यहां आकर इन है, sorry, और gross पे और net पे, और net पे, बस यह सब करने के बाद मुझे फिनिस मेल मर्ज पर जाना होता है, और individual document पर click करके all करूँगा, जितने भी लोगों को मैंने data तयार किया, सब की पेसलिप बनके तयार हो जाएगी, यह देखो, जो भी 5-6 लोगों की मैंने पेसलिप बनाई थी, एक अलग document खुलेगा, उनसे पेसलिप बनके तयार हो जाएगी, तो यह पेसलिप का काम ता है, यानि mail merge का totaling काम मैंने आपको समझा दिया है, आसा करता हूँ, आपको समझ में आया होगा, ठैंक यू, और मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें, सेर करें,